हाय, मैं हूं मोहित, आप देख रहे हैं technical Vats. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं अमेजॉन एक्सचेंज ऑफर के बारे में। मतलब कि मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग अपने ओल्ड फ़ोन को एक्सचेंज कर सकते हो अमेजॉन पे जाके। Flipkart exchange ऑफर के ऊपर मैंने ऑलरेडी तीन से चार वीडियो अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जाके आप लोग देख सकते हो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखना। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग अपने ओल्ड फ़ोन को एक्सचेंज कर सकते हो अमेजॉन पे जाके स्टेप बाय स्टेप। तो और मैं आप लोगों को साथ में ये भी बताने वाला हूं क्या आप लोग अपने टूटा फूटा फोन को भी एक्सचेंज कर सकते हो या फिर एक्सचेंज नहीं कर सकते हो। अगर आप लोग अपने टूटा फूटा फ़ोन को एक्सचेंज कर सकते हो तो आप लोगों को उस ओल्ड फ़ोन का मतलब कि उस टूटा फूटा फ़ोन का कितना वैल्यू मिलने वाला है, कितना पैसा मिलने वाला है, तो मैं सारा कुछ बताने वाला हूं, तो आप लोग लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ कि आप लोगों को क्या करना है, प्रोसेस क्या है, तो आप लोग अपने ओल्ड फ़ोन को एक्सचेंज कैसे कर सकते हो। देखिए अगर आप लोगों को मान लीजिए कोई भी फ़ोन को बाय करना है तो उस वाले ऑप्शन में चले जाइए, मतलब कि उस वाले पेज में आपको वहाँ पे जाना है। नीचे आप लोगों को दिखेगा एक्सचेंज your old phone का ऑप्शन, तो वहां पे दोस्तों आप लोगों को सिंपल क्लिक करना है। फिर आप लोगों को सेलेक्ट करना है कि आपके पास कौन सा कंपनी का फ़ोन है, रियलमी का फ़ोन है, शाओमी का फ़ोन है, सैमसंग का फ़ोन है, मतलब कि देखिए बहुत सारे वहाँ पे फ़ोन का ऑप्शन आएगा। जैसे कि मेरे पास रियलमी का फ़ोन है तो वहाँ मैं जाके रियलमी वाले पे जाके सेलेक्ट कर लेता हूँ, रियलमी को वहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर आप लोगों को ऑप्शन दिखने वाला है कि आपके पास कौन सा मॉडल है। जैसे कि मेरे पास Realme X fifty Pro है, अगर आपके पास Realme 6 है, Realme 5 है, तो वहाँ पे आपको जाके सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं जाके सेलेक्ट कर लेता हूँ X fifty Pro वाले ऑप्शन में। तो दोस्तों फिर आपको दिखेगा वहाँ पे अपने ओल्ड फ़ोन का वैल्यू। जैसे कि मेरा Realme X fifty Pro का वहाँ पे वैल्यू दिख रहा है नौ हज़ार रुपये, लेकिन अगर मेरा फ़ोन में कोई भी डैमेज नहीं है तो हमको उस फ़ोन का नौ हज़ार रुपये मिलेगा। अगर आपके बॉडी में डेंट है या फिर स्क्रैच है तो वहाँ पे आप लोगों को कितना वैल्यू मिलने वाला है, थर्टी परसेंट आप लोगों को कम मिलने वाला है। देखिए जैसे कि मेरे पास एक ओल्ड फ़ोन है, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, तो मुझे उस फ़ोन का वैल्यू पूरा मिलेगा नौ हज़ार रुपये। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि मेरे पास Realme X fifty Pro है, उसका मुझे नौ हज़ार रुपये मिल रहा है। लेकिन दोस्तों मेरे फ़ोन में डैमेज है या फिर डेंट है तो उसमें थर्टी परसेंट माइनस हो जाएगा, तो मुझे मिल रहा है Realme X fifty Pro का। अगर मेरे फ़ोन में डेंट है, मतलब बैक साइड में बॉडी में डेंट है, तो उस फ़ोन का मुझे वैल्यू मिल रहा है तिरसठ सौ रुपये, सत्ताईस सौ रुपये यहाँ पे माइनस हो गया। अगर आपके पास ओल्ड फ़ोन है, उसका बॉडी पे स्क्रैच है, मतलब डेंट है, या फिर आप पीछे से मुड़ा हुआ है आपका, मतलब कि बॉडी का जो बैक केस है वह खुला हुआ है, तो यहाँ पे आप लोग का थर्टी परसेंट माइनस होने वाला है। तो दोस्तों मान लीजिए कि आपके पास एक ओल्ड फ़ोन है, उस फ़ोन का वैल्यू निकल के आ रहा है अमेजोन पे पाँच हज़ार रुपये, और दोस्तों उसी फ़ोन का बॉडी में डेंट है या फिर स्क्रैच है या फिर आपका कैमरा ग्लास टूटा है या फिर फूटा है, जो भी बोलते हैं टूटा है या फिर फूटा है, उसमें आपका यहाँ पे थर्टी परसेंट माइनस होने वाला है। मतलब कि आपका फ़ोन का वैल्यू कितना निकल के आ रहा है, पाँच हज़ार रुपये। लेकिन दोस्तों आप लोग थर्टी परसेंट जोड़ते हैं, अगर आपके मतलब कि मोबाइल के बॉडी में डेंट वगैरह है तो थर्टी परसेंट होता है पाँच या पंद्रह, पंद्रह सौ रुपये उस फ़ोन में माइनस होने वाला है। मतलब कि पाँच हज़ार का फ़ोन का वैल्यू वहाँ पे दिख रहा है, लेकिन आपको कितना मिलने वाला है, मात्र पैंतीस सौ रुपये मिलने वाला है। सेम आपका ओल्ड फ़ोन का वैल्यू निकल के आ रहा है अमेजॉन पे सात हज़ार रुपये, लेकिन आपका ओल्ड फ़ोन का बैक साइड में मतलब कि बॉडी में डेंट है या फिर डेंट स्क्रैच, मैं बार बार भूल जाता हूँ मुझे क्या बोलना है, या फिर कैमरा ग्लास टूटा है, तो दोस्तों वहाँ पे भी थर्टी परसेंट अप्रॉक्स माइनस होने वाला है। तो वहाँ पे कितना माइनस होगा, सात हज़ार रुपये वैल्यू अगर निकल के आ रहा है, इक्कीस सौ रुपये उस फ़ोन का माइनस होने वाला है टोटल। तो आप लोगों को कितना मिलने वाला है उस फ़ोन का, उनचास सौ रुपये। तो ये दोस्तों मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोग का फ़ोन ठीक है तो आपको पूरा वैल्यू मिलने वाला है। अगर डेंट वगैरह है या फिर स्क्रैच है या फिर कैमरा ग्लास टूटा है बैक साइड में, तो यहाँ पे आपका ओल्ड फ़ोन का थर्टी परसेंट माइनस होने वाला है। इतना तो आप लोगों ने समझ लिया। देखिए वहाँ पे हम लोगों को तीसरा ऑप्शन दिखा था स्क्रीन डैमेज। मेरा अपना Realme X fifty Pro का वहाँ पे वैल्यू निकल के आ रहा है नौ हज़ार रुपये, लेकिन अगर मेरे फ़ोन का स्क्रीन डैमेज है तो वहाँ पे मुझे आधा पैसा मिलने वाला है, आधा वैल्यू मिलने वाला है। अमेजॉन पे प्राइस दिख रहा है चार हज़ार पचास रुपये। देखिए आपके पास भी कोई भी ओल्ड फ़ोन है, मान लीजिए कि फिर से उसका वैल्यू निकल के आ रहा है अमेजॉन पे पाँच हज़ार रुपये, लेकिन आपका स्क्रीन डैमेज है, स्क्रीन में आपका स्क्रैच है, डेंट है या फिर स्क्रीन आपका टूटा है फूटा है, तो वहाँ पे आधा पैसा वहाँ पे माइनस होने वाला है। पाँच हज़ार का फ़ोन है तो वहाँ पे आप लोगों को उस फ़ोन का वैल्यू मिलने वाला है ढाई हज़ार रुपये। अगर आपके फ़ोन में डेंट वगैरह भी है तो यहाँ पे भैया उस फ़ोन में और पंद्रह पर, सॉरी और थर्टी परसेंट यहाँ पे माइनस होने वाला है। तो देखिए दोस्तों अगर आपके फ़ोन में ज़्यादा प्रॉब्लम है तो मैं आप लोगों को बोलूँगा अपना ओल्ड फ़ोन को एक्सचेंज नहीं करने। और बहुत लोग पूछते हैं मेरा स्क्रीन डैमेज है तो क्या मैं एक्सचेंज कर सकता हूं? भाई आप बिल्कुल एक्सचेंज कर सकते हो। और बहुत लोग पूछते हैं कि मैंने यहाँ पे डुप्लीकेट स्क्रीन लगाया है। हाँ डुप्लीकेट होता है, डुप्लीकेट नहीं, मैंने यहाँ पे डुप्लीकेट स्क्रीन लगाया है, क्या उस फ़ोन को अमेजॉन वाले लेंगे या फिर नहीं लेंगे? तो भाई मैं आपको यहाँ पे बोलना चाहूँगा कि वे फ़ोन भी आपका यहाँ पे एक्सचेंज होने वाला है, लेकिन अगर जरा सा भी पता नहीं लगता है कि आपने यहाँ पे डुप्लीकेट स्क्रीन को यहाँ पे लगाया है तो वहाँ पे आप लोग को पूरा पैसा मिलने वाला है। अगर वहाँ पे डिलीवरी बॉय को पता लगता है तो आपका उस फ़ोन का पूरा वैल्यू नहीं मिलेगा। मैंने ये आप लोगों को देखिए बता दिया। और मैं लास्ट में ये भी ज़रूरी बात आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आपका फ़ोन ऑन रहेगा, हाँ ऑन रहेगा तो ही आप लोगों को उस फ़ोन का कुछ ना कुछ वैल्यू मिलने वाला है।
पाँच सौ रुपये मिले, एक हज़ार मिले, दो हज़ार मिले, अगर आपका फ़ोन स्विच ऑफ है, बंद है, तो आपका फ़ोन एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे अमेजॉन के डिलीवरी बॉय। तो आपको या ये बात जरूर ध्यान में रखना है कि आपका फ़ोन ऑन रहना चाहिए। लास्ट में देखिए आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, जो जो मैंने आप लोगों को स्टेप बताया, लास्ट में आएगा
I M E I number को डालना।
तो दोस्तों जब आपका नया फ़ोन डिलीवरी आएगा तो डिलीवरी बॉय आपका ओल्ड फ़ोन का I M E I number को वहाँ पे जरूर चेक करेंगे, मतलब कि वेरीफाई करेंगे। लास्ट का चार डिजिट नंबर वो चेक करेंगे, अगर पास होता है तो वे लोग पास कर देंगे। तो यहाँ पे इसलिए आपका यहाँ पे फ़ोन को फ़ोन का ऑन रहना जरूरी है। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोग अपने ओल्ड फ़ोन को अमेजॉन पे जाके कैसे एक्सचेंज कर सकते हो। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट है तो आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर पूछना। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दे, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और हाँ, इस वीडियो को शेयर करना ना भूले। तब तक के लिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही था। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।